Hello friends, welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari Bharat. Friends, आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं बायोलॉजी के अपने सेकंड पार्ट के बारे में। तो आज के इस पार्ट के अंदर हम बात करेंगे कोशिका के बारे में, सेल डाई सेल के बारे में। हम इन चीज़ों को, जो भी सेल है उसके बारे में, कोशिका क्या होती है, कोशिका की खोज किसने की, कोशिका की संरचना क्या होती है, कोशिका की संरचना में किस किस का कितना योगदान होता है, कोशिका के कार्य क्या हैं, जंतु कोशिका क्या होती है, पादप कोशिका क्या होती है। तो बेसिक से इस टॉपिक को हम समझेंगे और जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं उनको भी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आपको मैप किस हिसाब से दिखाया जाएगा, चीज़ों को डायग्राम के हिसाब से आपको दिखाया जाएगा ताकि आप लोग अच्छे तरीके से, बेहतर तरीके से सेल के बारे में पढ़ सकें और इसको समझ सकें। आपको एक स्टोरी के तहत समझाया जाएगा जिसमें आपका एक बायोलॉजी का एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। चाहे आप एसएससी, रेलवे, एनटीपीसी या फिर डिफेंस के एग्ज़ाम, टीचिंग के एग्ज़ाम या फिर यूपी पुलिस कांस्टेबल या कांस्टेबल के जितने भी पेपर होते हैं उन सभी के लिए आपके लिए बेहतर ये रहने वाली है क्लास। तो अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो सेल की इस क्लास को ज़रूर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं और जितनी भी क्लासेस हैं आपकी वो सभी क्लासेस आपको चैनल पर मिल जाएंगी प्लेलिस्ट में, तो वहाँ से आप लोग क्लासेस को देख भी सकते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं कोशिका होती क्या है, आखिरकार क्या है ये सेल। तो जीवधारियों की आधारभूत संरचना, संरचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई को सेल कहा जाता है, यानी कि कोशिका कहते हैं। जो जीवधारी होते हैं उनकी जो आधारभूत संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई जो होती है उसे हम क्या कहते हैं, सेल कहते हैं। संसार के सभी जीव छोटी-छोटी कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। देखिए हमारा ब्लड होता है, ब्लड के अंदर आपको क्या देखने को मिलेंगी, सेल्स देखने को मिलती है। तो जो सेल्स होती हैं वो क्या होते हैं, एक फंडामेंटल्स होते हैं उनके, आ, कह सकते हैं संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई होती है। कोशिका का अगर हम अध्ययन करते हैं तो इसको कहते हैं साइटोलॉजी। जैसे हम कोशिका के अभी इस सेशन में भी अध्ययन कर रहे हैं तो ये क्या कहलाएगा, अपने आप में साइटोलॉजी। तो कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है, साइटोलॉजी कहलाता है। सर्वप्रथम खोज, कोशिका की खोज सोलह सौ पैंसठ में रॉबर्ट हुक ने की, किंतु इन्होंने मृत कोशिका की खोज की थी। इन्हें फादर ऑफ साइटोलॉजी कहा जाता है। तो प्रश्न आपसे पूछ सकता है कोशिका की खोज किसने की, तो रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज की थी और सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में की थी। और क्या कहा जाता है इसको, मृत कोशिका कहा जाता है। इन्हें फादर ऑफ साइटोलॉजी भी कहते हैं। क्या कहते हैं, फादर ऑफ साइटोलॉजी कहते हैं। क्लियर है। तो यहाँ से प्रश्न आप पूछ सकते हैं कि फादर ऑफ साइटोलॉजी किसे कहते हैं, तो रॉबर्ट हुक को फादर ऑफ साइटोलॉजी कहा जाता है। और इन्होंने किसकी खोज की थी? मृत कोशिका की खोज की थी। सर्वप्रथम जीवित कोशिका की खोज सोलह सौ चौहत्तर में एंटोनी ल्यूवेनहॉक के द्वारा की गई थी। तो आपसे दो प्रश्न यहाँ पर बनने की संभावना है। पहला प्रश्न क्या बनेगा? पहला प्रश्न बनेगा आपका मृत कोशिका की खोज किसने की थी? तो सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में रॉबर्ट हॉक ने मृत कोशिका की खोज की थी। इसे फादर ऑफ साइटोलॉजी कहते हैं। और आपसे पूछ ले जीवित कोशिका की खोज किसने की थी? तो सोलह सौ चौहत्तर में एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक के द्वारा जीवित कोशिका की खोज की गई थी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट है अपना कोशिका का सिद्धांत। फंक्शंस ऑफ क्या होंगे आपके, प्रिंसिपल क्या है सेल के, उनको समझते हैं। तो जर, जर्मनी के वनस्पति विज्ञानी M J Schleiden, M J Schleiden ने और जर्मनी के ही जीव विज्ञानी थियोडर स्वान ने कोशिका सिद्धांत दिया था। तो कोशिका का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? कोशिका का सिद्धांत दिया गया था एम जे स्लाइडेन के द्वारा और जर्मनी के जंतु विज्ञानी थियोडर स्वान के द्वारा। तो दो वैज्ञानिक थे, एक थे वनस्पति वैज्ञानिक और एक थे जंतु वैज्ञानिक। वनस्पति वैज्ञानिक एम जे स्लाइडेन, जंतु वैज्ञानिक थियोडर स्वान, इन दोनों के द्वारा कोशिका का सिद्धांत दिया गया था। कोशिका सिद्धांत की प्रमुख शर्तें क्या है उनको भी समझ लेते हैं। तो प्रत्येक जीव की उत्पत्ति एक कोशिका से होती है। क्या होती है? कोई भी जीव है उसकी उत्पत्ति किससे होती है? एक कोशिका से होती है। प्रत्येक जीव का शरीर एक या बहुत सी कोशिकाओं का बना होता है। प्रत्येक जीव का क्या होता है? शरीर एक या बहुत सी कोशिकाओं का बना होता है। प्रत्येक कोशिका एक स्वाधीन इकाई है, तथापि सभी कोशिकाएं मिलकर कार्य करती हैं, फलस्वरूप एक जीव बनता है। प्रत्येक कोशिका क्या होती है? एक स्वाधीन इकाई है और कोशिकाओं से मिलकर क्या बनता है? एक जीव का निर्माण होता है। कोशिका की उत्पत्ति में प्रक्रिया में केंद्रक का मुख्य कार्यकर्ता या सृष्टिकर्ता के रूप में भाग लेता है। तो यहाँ से भी प्रश्न आपसे पूछ सकता है। तो कोशिका की कोशिका की उत्पत्ति में कौन भाग लेता है? न्यूक्लियस भाग लेता है, जिसे हम केंद्रक कहते हैं। चलिए सेल के बारे में थोड़ा सा और समझते हैं। सेल यानी कि कोशिका। सबसे छोटी कोशिका कौन सी होती है? यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। नोटबुक में अगर आप लोग नोट्स बना रहे हैं तो यहाँ से जरूर लिखिएगा। सबसे छोटी कोशिका कौन सी होती है? तो माइकोप्लाज्मा होती है सबसे छोटी कोशिका। कौन सी होती है सबसे छोटी कोशिका? माइकोप्लाज्मा। सबसे बड़ी कोशिका क्या होती है? तो शुतुरमुर्ग का जो अंडा होता है वो सबसे बड़ी कोशिका होती है। मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका, तो मानव शरीर की जो सबसे छोटी कोशिका होती है उसे हम शुक्राणु कहते हैं, यानी कि स्पर्म के नाम से जानते हैं। इसके बाद बात करते हैं मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका। तो मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका होती है ओवम, जिसे हम अंडाणु कहते हैं।
प्रश्न दो ही पूछेगा, मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका क्या होती है? शुक्राणु यानी कि स्पर्म। और मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका क्या होती है? अंडाणु, जिसे हम क्या बोलते हैं? ओवम कहते हैं। मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका, तो जो मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका होती है जिसे हम तंत्रिका कोशिका यानी कि न्यूरॉन के नाम से जानते हैं। तो ये प्रश्न आपसे पूछ सकता है। सबसे छोटी कोशिका माइकोप्लाज्मा, सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग का अंडा, मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका शुक्राणु, मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका अंडाणु और मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका कोशिका। क्लियर है फ्रेंड्स? इसके बाद बात करते हैं इनके स्ट्रक्चर के बारे में। अगर हम बायोलॉजी के अंतर्गत किसी कोशिका को देखते हैं तो कोशिका में क्या-क्या होता है ये समझ लेते हैं। देखिए, कोई भी कोशिका होती है उस कोशिका में एक सेंट्रॉइड, सेंट्रॉइड होता है जिसे हम केंद्रक के नाम से जानते हैं। दूसरा होता है राइबोसोम। क्या होता है? राइबोसोम। एक होता है सेंट्रॉइड, दूसरा होता है राइबोसोम। तीसरा कोशिका झिल्ली। क्या होती है? कोशिका झिल्ली होती है और इसी में तारककाय होता है, इसी में कोशिका द्रव्य होता है, इसी में माइटोकॉन्ड्रिया होता है और इसी में गोल्जी काय होता है और इसी में लाइसोसोम होता है। तो किसी भी कोशिका के कितने हिस्से हो सकते हैं? तो उसमें किसी भी कोशिका में केंद्रक, राइबोसोम, अंतःप्रद्रव्य जलिका, कोशिका झिल्ली, कोशिका द्रव्य, तारककाय, लाइसोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया और गोल्जी काय होते हैं। अब इनके बारे में समझ लेते हैं कि इनके फंक्शन क्या हैं। आखिरकार सेंट्रॉइड क्या करता है, राइबोसोम क्या करता है, माइटोकॉन्ड्रिया का कार्य क्या है। किसी कोशिका में इन सभी इसके पार्ट्स के बारे में समझ लेते हैं कि इनके कार्य क्या होते हैं। उससे पहले समझेंगे कि कोशिका के कितने भाग होते हैं। तो कोशिका मुख्यतः दो प्रकार की होती है, एक है पादप कोशिका और दूसरी है जंतु कोशिका। कोशिका मुख्यतः कितने प्रकार की होती है? तो कोशिका मुख्यतः दो प्रकार की होती है, एक को पादप कोशिका कहते हैं जबकि दूसरी को जंतु कोशिका के नाम से जाना जाता है। अब कोशिका के बारे में एक एक करके इसके फंक्शंस को समझते हैं। सबसे पहला होता है कोशिका झिल्ली, जिसे हम कहते हैं सेल मेम्ब्रेन। क्या कहते हैं? सेल मेम्ब्रेन कहते हैं। कोशिका के सभी अवयव एक झिल्ली के द्वारा घिरे रहते हैं, इस झिल्ली को कोशिका झिल्ली कहते हैं। तो आप इस वाले हिस्से को देख रहे हैं तो ये वाला हिस्सा आपका कोशिका झिल्ली होगा। क्लियर? तो कोशिका के जितने भी हिस्से होते हैं, चाहे वो माइटोकॉन्ड्रिया हो, चाहे राइबोसोम हो, चाहे लाइसोसोम हो, ये सभी हिस्से कोशिका झिल्ली के द्वारा घिरे होते हैं। यह जंतु तथा पादप दोनों में पाई जाती है। तो आपसे प्रश्न पूछेगा कि कोशिका झिल्ली किस में पाई जाती है, जंतु या पादप किस में पाई जाती है? तो कोशिका झिल्ली दोनों में ही पाई जाती है, जंतु कोशिका में भी पाई जाती है और पादप कोशिका के अंदर भी पाई जाती है। ये सभी जितने भी राइबोसोम, अंतःप्रद्रव्य जल का, तारक काय, लाइसोसोम, राइबोसोम, इन सभी को क्या होता है, इनके द्वारा इनको घेरे रखती है।
कोशिका के अंदर जाने वाले पदार्थ का नियंत्रण करती है कि कोशिका के अंतर्गत कौन सा पदार्थ जा रहा है उसका भी कंट्रोलेशन किसके पास होता है, सेल मेम्ब्रेन के पास होता है। ऐसा ना हो कि इसमें एसिड ज़्यादा चला जाए, ऐसा ना हो कि इसमें लाइसोसोम की मात्रा बढ़ जाए, ऐसा नहीं हो, इसलिए कोशिका झिल्ली होती है। तो ये कंट्रोलर का काम करती है, रेगुलेशंस का काम करती है किसी कोशिका के लिए, और एक बोल सकते हैं बाहरी गेट का काम करती है कोशिका झिल्ली। कोशिका झिल्ली अर्धपारगम्य यानी कि सेमी प्रियम्बल पेरियम्बल होती है। इसका मुख्य कार्य कोशिका के अंदर जाने वाले एवं अंदर से बाहर आने वाले पदार्थों का निर्धारण करना है। तो सबसे पहले यही प्रश्न पूछेगा कि कोशिका झिल्ली, कोशिका झिल्ली कैसी होती है, सेमी प्रियम्बल होती है यानी कि अर्धपारगम्य होती है, और इसका मुख्यतः जो कार्य होता है वो होता है कोशिका के अंदर जाने वाले और बाहर आने वाले पदार्थों के निर्धारण से होता है। क्लियर है। इसके बाद समझते हैं कोशिका भित्ति, जिसे हम Cell Wall के नाम से जानते हैं। चलिए Cell Wall को भी थोड़ा सा समझ लेते हैं। यह केवल पादपों में पाई जाती है, यानी कि जंतु कोशिकाओं में ये नहीं पाई जाती। तो आपसे प्रश्न पूछेगा सेल मेम्ब्रेन, कोशिका झिल्ली, जो सेल मेम्ब्रेन होती है वो किस में पाई जाती है, तो सेल मेम्ब्रेन पादप कोशिका और जंतु कोशिका दोनों प्रकार की कोशिकाओं में पाई जाती है। जबकि कोशिका भित्ति Cell Wall की बात करें तो यह केवल और केवल पादप कोशिकाओं में पाई जाती है, यानी कि पादपों में पाई जाती है। ये बनी किसकी होती है, तो सेल्यूलोज की ये बनी होती है। किसकी बनी होती है, सेलुलोज की बनी होती है। यह कोशिका को निश्चित आकार और आकृति बनाए रखने में सहायक होती है। यह पेड़ों की कठोरता भी प्रदान करती है। तो पेड़ कभी देखे होंगे, जैसे ये पहला कोई पेड़ है ऐसे जा रहा है, तो इसमें कभी जॉइंट्स वगैरह आपने देखे होंगे, तो उन जॉइंट्स के अंदर भी Cell वॉल्स आपको देखने को मिल जाएंगी। ये उन पेड़ों को जॉइंट्स पर आपको कठोरता देखने को मिल जाएगी, तो वहाँ भी Cell वॉल्स का बहुत बड़ा रोल होता है। बाकी छालों के रूप में आप देखोगे पेड़ों पर, तो ये भी Cell वॉल्स का ही एक पार्ट होता है। जो कोशिका भित्ति हैं वो पुरानी कोशिकाएं हटती जाती हैं, कोशिका भित्ति हटती जाती है और नई कोशिका भित्ति उस पर चढ़ती जाती है। तो ये तरीके से पेड़ों पर क्या कर, किसका कार्य करती है, पेड़ों में कठोरता प्रदान करने का भी कार्य करती है। अब समझते हैं जंतुओं, अब समझते हैं कि जंतु, पादप, जीवाणु और कवक, इसमें जो कोशिका भित्ति है वो किसकी बनी होती है। तो यहाँ पर देखेंगे जो जंतु होते हैं उनमें कोशिका भित्ति लिपिड और प्रोटीन्स की बनी होती है। किसकी बनी होती है, लिपिड और प्रोटीन्स की बनी होती है कोशिका। पादपों की बात करें तो यह सेलुलोज की बनी होती है, जबकि जीवाणुओं में पेप्टिडोग्लाइकन की बनी होती है, जबकि कवक में काइटिन की बनी होती है। तो आपसे प्रश्न यहाँ से पूछ सकता है, प्रश्न सीधा सीधा पूछेगा, जंतुओं में कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है, तो जंतुओं में तो होती ही नहीं, ये पादपों में होती है। तो सेल मेम्ब्रेन किसकी होती है, जिनमें लिपिड या प्रोटीन्स होते हैं। पादपों में सेलुलोज की बनी होती है, जीवाणु पेप्टी, पेप्टिडोग्लाइकन और कवक में क्या होता है, काइटिन होता है। तो यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना है, मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, ऐसे ही आप लोग याद कर लीजिएगा।
इसके बाद बात करते हैं न्यूक्लियस के बारे में, जिसे हम केंद्रक के नाम से जानते हैं। आखिरकार ये केंद्रक क्या कार्य करता है, इसको समझते हैं। कोशिका के मध्य में एक रचना होती है जिसे हम केंद्रक कहते हैं। कोशिका के मध्य में होती है एक रचना जिसे हम क्या कहते हैं, केंद्रक कहते हैं। यह पादप कोशिका तथा जंतु कोशिका दोनों में पाई जाती है। तो जो सेंट्रॉइड सेंट्रॉइड बोल सकते हैं, न्यूक्लियस है, वो किसमें पाया जाता है? यह पादप कोशिका और जंतु कोशिका दोनों में पाया जाता है। तो प्रश्न आपसे सीधा सीधा पूछेगा कि किसी भी कोशिका के अंदर केंद्रक किसमें पाया जाता है? को केंद्रक पादप कोशिका और जंतु कोशिका दोनों में पाया जाता है। यह कोशिका का सबसे प्रमुख अंग है क्योंकि यह कोशिका के प्रबंधक के रूप में कार्य करता है, यानी उसको नियंत्रित करता है। तो क्या करता है? यह कोशिका का सबसे प्रमुख अंग है और यह कोशिका के प्रबंधक के रूप में कार्य करता है, यानी कि उसको नियंत्रण करने का कार्य भी करता है। इसे कोशिका का दिमाग भी कहते हैं, यानी कि ब्रेन ऑफ सेल कहा जा सकता है। तो केंद्रक को क्या कहते हैं? कोशिका का दिमाग कहते हैं। इसकी खोज रॉबर्ट ब्राउन ने 1831 में की थी। तो यहाँ से भी प्रश्न बनने की संभावना रहती है। इसमें डीएनए, आरएनए और गुणसूत्र पाए जाते हैं। तो कोशिका में केंद्रक में क्या पाया जाता है? केंद्रक में डीएनए, आरएनए और गुणसूत्र पाए जाते हैं। इसमें 70 से 80 परसेंट प्रोटीन, 10 परसेंट डीएनए, 2 से 3 परसेंट आरएनए और 3 से 5 परसेंट लिपिड लिपिड पाया जाता है। तो आपसे प्रश्न पूछ सकता है कि केंद्रक में क्या पाया जाता है? तो केंद्रक में 70 से 80 परसेंट प्रोटीन पाई जाती है, 10 परसेंट डीएनए पाया जाता है, 2 से 3 परसेंट आरएनए और 3 से 5 परसेंट लिपिड पाया जाता है। तो प्रश्न यहाँ से बनने की संभावना है। क्या-क्या प्रश्न बन सकते हैं उनको समझिए। तो ये क्या होता है? जो केंद्रक होता है वो मध्य रचना का एक भाग होता है। ये जंतु और पादप दोनों कोशिकाओं में पाया जाता है। इसका सबसे जो प्रमुख अंग होता है और जो प्रमुख कार्य होता है वो प्रबंधक का कार्य करता है। कोशिका का दिमाग भी इसको कहा जाता है, ब्रेन ऑफ the cell कहा जा सकता है। इसकी खोज रॉबर्ट ब्राउन ने 1831 में की थी। ये वाला जो हिस्सा है ये आपका केंद्रक है। इसमें डीएनए, आरएनए और गुणसूत्र पाए जाते हैं। तो आपसे प्रश्न पूछ सकता है कि केंद्रक में क्या-क्या पाया जाता है? तो डीएनए पाया जाता है, आरएनए पाया जाता है और गुणसूत्र। प्रोटीन की बात करें तो 70 से 80 परसेंट इसमें प्रोटीन होता है, 10 परसेंट डीएनए, 2 से 3 परसेंट आरएनए और 3 से 5 परसेंट इसमें लिपिड पाया जाता है। तो यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना रहती है। नेक्स्ट अगर बात करें तो अंतःप्रद्रव्यी जालिका, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, तो ईआर जिसे हम कहते हैं, तो अंतःप्रद्रव्यी जालिका यानी कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये भी कोशिका के अंदर होती है। तो ये वाला जो हिस्सा होता है इसे बोलते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। क्या बोलते हैं? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, अंतःप्रद्रव्यी जालिका।
यह कोशिका के अंदर आंतरिक सहायता प्रदान करती है। किसका कार्य करती है? आंतरिक सहायता का प्रदान करती है। इसकी खोज कैथ पोर्टर, अल्बर्ट क्लॉड और अर्नेस्ट फुलम ने की थी। यह दो प्रकार की होती है। एक होती है चिकनी अंतःप्रद्रव्य जालिका, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिसे हम एस ई आर के नाम से जानते हैं, और दूसरी होती है खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका, जिसे हम रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के नाम से, यानी कि आर ई आर के नाम से जानते हैं। यह कोशिका में कार्बोहाइड्रेट तथा वसा के संश्लेषण में सहायक होता है। तो चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका किसका कार्य करती है? कार्बोहाइड्रेट तथा वसा के संश्लेषण में सहायक होती है, जबकि खुरदरी अंतःप्रद्रव्य जालिका जो होती है वो बाहरी झिल्ली के ऊपर छोटे-छोटे कण रहते हैं जिन्हें हम राइबोसोम कहते हैं। राइबोसोम प्रोटीन संश्लेषण में सहायक होता है। तो यहाँ से प्रश्न बन सकता है। तो प्रोटीन संश्लेषण में क्या सहायक रहता है? राइबोसोम सहायक होता है। तो ई आर की बात करें, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कितने प्रकार की होती है? तो दो प्रकार की होती है, जिसे हम अंतःप्रद्रव्यी जालिका S E R smooth endoplasmic reticulum, दूसरी है खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिसे हम आर ई आर के नाम से जानते हैं। राइबोसोम क्या होती है? प्रोटीन संश्लेषण में सहायक होती है। और ये क्या होती है? खुरदरी अंतःप्रद्रव्य जालिका के बाहरी झिल्ली के ऊपर छोटे-छोटे क्या रहते हैं? कण रहते हैं। तो यहाँ से भी प्रश्न बनने की संभावना रहती है। इसके बाद आता है राइबोसोम, और राइबोसोम के बारे में समझ लेते हैं। मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है आपका, पेपर में पूछा ही जाता है। यह पादप कोशिका एवं जंतु कोशिका दोनों में पाया जाता है। तो राइबोसोम किस में पाया जाता है? पादप कोशिका और जंतु कोशिका। ये वाला जो हिस्सा है पादप कोशिका और जंतु कोशिका दोनों में पाया जाता है, जिसे हम राइबोसोम कहते हैं। इसकी खोज जॉर्ज ई पैलेड ने की थी। तो प्रश्न आपसे पूछ सकता है राइबोसोम की खोज किसने की थी? तो राइबोसोम की खोज जॉर्ज ई पैलेड के द्वारा की गई थी। यह कोशिका का सबसे छोटा अंग होता है। कैसा अंग होता है? कोशिका की बात करें तो कोशिका में सबसे छोटा अंग क्या होता है? राइबोसोम ही होता है। यह राइबोन्यूक्लिक एसिड नामक अम्ल व प्रोटीन की बनी होती है। इसे प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहा जाता है। तो राइबोसोम को क्या कहा जाता है? प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहा जाता है। इसका मुख्य कार्य प्रोटीन का संश्लेषण करना होता है। तो प्रोटीन की फैक्ट्री किसको कहा जाता है? राइबोसोम को कहा जाता है। और इसका मुख्य कार्य प्रोटीन का संश्लेषण करना होता है। तो प्रश्न यहाँ से बनने की संभावना है, राइबोसोम का मुख्यतः काम क्या होता है? तो प्रोटीन की प्रोटीन का संश्लेषण करना होता है। इसे हम प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहते हैं। राइबोन्यूक्लिक एसिड नामक अम्ल व प्रोटीन की ये बनी होती है राइबोसोम। क्लियर है? तो यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना है। और प्रश्न पूछेगा किसी भी कोशिका का सबसे छोटा भाग क्या होता है? तो सबसे छोटा अंग जो होता है वो राइबोसोम ही होता है। तो यहाँ से भी प्रश्न आपका बन सकता है।
इसके बाद राइबोसोम के बारे में थोड़ा सा और समझ लेते हैं। राइबोसोम दो प्रकार के होते हैं। सर आप बोलोगे कि राइबोसोम कौन-कौन से प्रकार के होते हैं, तो एक होता है सेवेंटी एस और एक होता है एट्टी एस। सेवेंटी एस जो आकार में छोटे होते हैं उन राइबोसोम को कहते हैं, जबकि एट्टी एस आकार में बड़े होते हैं उनको बोलते हैं। तो सेवेंटी एस आकार में छोटे, एट्टी एस आकार में बड़े। माइटोकॉन्ड्रिया और बैक्टीरिया, माइक्रो माइटोकॉन्ड्रिया और बैक्टीरिया ये होते हैं सेवेंटी एस, जबकि विकसित पौधे एवं जंतुओं में ये होते हैं आपके बड़े। क्लियर है? तो यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना है। ये इसके बाद बात करते हैं माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में। आखिरकार माइटोकॉन्ड्रिया के क्या कार्य हैं? माइटोकॉन्ड्रिया की खोज 1880 ईस्वी में कोलिकर के द्वारा की गई थी। कीटों की रेखित पेशियों में आ, किसके द्वारा की गई थी माइटोकॉन्ड्रिया की खोज? तो कोलिकर के द्वारा की गई थी 1880 में। और ये कहाँ पाई गई थी? कीटों की रेखित पेशियों में माइटोकॉन्ड्रिया पाई गई थी इन आ, कोलिकर को। 1890 में अल्टमान ने कोशिकाओं में इसकी उपस्थिति को बताया और उन्होंने इसका नाम बायोब्लास्ट रखा। तो माइटोकॉन्ड्रिया का पहला नाम क्या था? बायोब्लास्ट। अब आपसे प्रश्न पूछेगा कि बायोब्लास्ट इसको क्यों रखा गया, वो भी समझेंगे। अठारह सौ अठानवे में सी बेंडा ने इसका नाम माइटोकॉन्ड्रिया रखा। तो प्रश्न आपसे पूछेगा माइटोकॉन्ड्रिया नाम किसने रखा? सी बेंडा ने, अल्टमान ने बायोब्लास्ट और कोलिकर के द्वारा इसकी खोज की गई थी, जो कि कीटों के रेखित पेशियों में की थी। कोशिकाओं में इसकी उपस्थिति को किसने बताया था? अल्टमान ने बताया था, जबकि सी वेंडा ने इसका नाम बायो माइटोकॉन्ड्रिया रखा था। क्लियर है? इसके बाद बात करते हैं, यह कोशिका द्रव्य में पाई जाने वाली गोलाकार अथवा सूत्राकार रचनाएं होती हैं। माइटोकॉन्ड्रिया दोहरी झिल्ली से घिरी होती हैं तथा इन्हें इन उभारों को क्रिस्टी कहते हैं। तो प्रश्न यहाँ से बनने की पूर्णतः संभावना है, क्रिस्टी किसे कहते हैं? तो माइटोकॉन्ड्रिया दोहरी झिल्ली से घिरी होती है तथा इन उभारों को क्या कहते हैं? क्रिस्टी के नाम से जाना जाता है। तो प्रश्न यहाँ से भी बनने की संभावना है। इसके बाद बात करते हैं माइटोकॉन्ड्रिया में ही। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का ऊर्जा गृह है यानी कि पावर हाउस कहा जाता है। क्या कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को? कोशिका का ऊर्जा गृह यानी कि पावर हाउस कहते हैं, क्योंकि यह ऊर्जा उत्पन्न करता है। माइटोकॉन्ड्रिया में कोशिका श्वसन से संबंधित कार्य एटीपी का निर्माण एवं भोजन ऑक्सीकरण होता है। कोशिका के भीतर श्वसन व एटीपी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट का निर्माण होता है। तो कोशिका के भीतर श्वसन होता है और इसमें क्या है, एटीपी का निर्माण होता है। तो बोल सकते हैं कि ऊर्जा का ग्रह किसे कहते हैं, ऊर्जा घर किसे कहते हैं, कोशिका का ऊर्जा घर किसे कहते हैं? तो माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं, क्योंकि यह ऊर्जा उत्पन्न करता है और इसमें एटीपी का निर्माण होता है और भोजन का ऑक्सीडेशन होता है यानी कि ऑक्सीकरण होता है। एटीपी का मतलब होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। इसके बाद बात करते हैं लाइसोसोम के बारे में। प्रश्न यहाँ से भी बनने की संभावना है।
अब यहाँ से कौन सा प्रश्न बन सकता है, तो लाइसोसोम के बारे में समझ लेते हैं। लाइसोसोम की खोज क्रिश्चियन डी दुबे ने की थी। तो प्रश्न आपसे पूछेगा लाइसोसोम की खोज किसके द्वारा की गई थी, तो क्रिश्चियन डी दुबे के नाम आ, ने लाइसोसोम की खोज की गई थी। यह कोशिका के अंदर पाचन का कार्य करता है। तो प्रश्न पूछेगा लाइसोसोम किसका कार्य करता है, कोशिका के अंदर पाचन का कार्य करता है। इसके अंदर जल अपघटक एंजाइम, हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स पाया जाता है। कोशिका के अंदर कोई अंग यदि काम नहीं करता है तो उस अंग को नष्ट करने का कार्य भी क्या कर देता है, लाइसोसोम करता है। जब पूरी कोशिका कार्य नहीं करती तो यह फट जाता है, जिससे पूरी कोशिका को नष्ट हो जाती है। इसलिए इसे कोशिका की आत्महत्या की थैली, सुसाइड बैग के नाम से भी जाना जाता है। प्रश्न क्या पूछेगा, लाइसोसोम की खोज किसने की थी, क्रिश्चियन डी दुबे के द्वारा की गई थी। कोशिका के अंदर ये किसका कार्य करता है, तो पाचन का कार्य करता है। और इसका काम क्या होता है कि अगर कोई भी हिस्सा जैसे राइबोसोम है, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया है, अगर काम नहीं कर रहा है तो वो उस पर एसिड का छिड़काव कर देगा तो उसे वो नष्ट कर देगा। अगर पूरी कोशिका ही कार्य नहीं कर रही तो ये क्या होगा, स्वयं को फाड़ लेगा और पूरी कोशिका को नष्ट कर देगा। इसलिए हम इसे आत्महत्या की थैली भी कह सकते हैं। प्रश्न कई बार पूछा गया है, रेलवे के एग्जाम में तो बहुत पूछा जाता है कि आत्महत्या की थैली किसे कहते हैं, तो प्रश्न का सही उत्तर होगा लाइसोसोम को आत्महत्या की थैली कहा जाता है। इसके बाद आता है गोल्जी बॉडी, जिसे हम गाल्जी काय के नाम से जानते हैं। इसकी खोज अठारह सौ अट्ठानवे में कैमिलो गोल्गी के ने की थी। तो कैमिलो गोल्गी ने किसकी खोज की थी, अठारह सौ अट्ठानवे में गोल्जी का यानी कि गोल्जी बॉडी की खोज की थी। यह पदार्थों का परिवहन करता है, अर्थात यातायात में सहायक है, इसलिए इसे यातायात प्रबंधक कहते हैं। तो ये किसका कार्य करता है, कोशिका के अंतर्गत एक तरीके से ट्रांसपोर्टेशन का कार्य करता है। क्लियर है, तो ये भी आपसे पूछ सकता है। इसके बाद आती हैं वैक्यूल्स, जिसे हम रसधानी के नाम से जानते हैं। यह निर्जीव रचना है, इसमें तरल पदार्थ भरा होता है जो कि एक झिल्ली से घिरा हुआ होता है। तो कोशिका क्या होती है, रसदानी क्या होती है, ये एक निर्जीव रचना होती है जो कि इसमें क्या है, एक लिक्विड फॉर्म में एक सब्सटेंसेस भरा होता है जो कि एक झिल्ली से घिरा हुआ होता है। रसदानी में एक प्रकार का द्रव पाया जाता है जिसे कोशिका रस कहते हैं। कोशिका रस में जल, खनिज लवण, कार्बोहाइड्रेट आदि पाए जाते हैं। रसदानी जंतुओं में छोटी होती है तथा पादपों में क्या होती है, बड़ी होती है। तो रसदानियाँ क्या होती हैं, जंतुओं में छोटी होती हैं जबकि पादपों में बड़ी होती हैं। तो ये प्रश्न आपसे बन सकता है। इसके बाद बात करते हैं प्लास्टिड, जिसे हम लवक के नाम से जानते हैं। यह केवल पादप कोशिकाओं में पाया जाता है। यह तीन प्रकार का होता है। तीन प्रकार कौन-कौन से होते हैं लवक के, आ, पहला प्रश्न तो यही बनेगा, लवक किस में पाया जाता है? तो लवक सिर्फ और सिर्फ पादप कोशिकाओं में पाया जाता है। वो भी तीन प्रकार का होता है, एक है हरित लवक, दूसरा है अवर्णित लवक और तीसरा है वर्णित लवक। हरित लवक को हम क्या कहते हैं? क्लोरोप्लास्ट के नाम से जानते हैं, जबकि अवर्णित लवक को हम ल्यूकोप्लास्ट के नाम से जानते हैं, जबकि वर्णित लवक को हम क्रोमोप्लास्ट के नाम से जानते हैं। तो हरित लवक, अवर्णित लवक, वर्णित लवक, क्लोरोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट। हरित लवक को समझ लेते हैं, क्लोरोप्लास्ट को। यह भोजन का निर्माण करता है। यह पत्ती तथा तनों में पाया जाता है। इसके अंदर एक हरे रंग का पर्ण हरित पाया जाता है। इसी की सहायता से पौधा प्रकाश संश्लेषण करता है। हरित लवक को पादप कोशिका की रसोई कहा जाता है। तो आपसे प्रश्न पूछेगा, पादप कोशिका की रसोई किसे कहा जाता है? पादप कोशिका की किचन किसे कहा जाता है? तो हरित लवक को कहा जाता है। हरित लवक का कार्य क्या होता है? यह भोजन का निर्माण करता है और पत्ती और तथा ये दोनों तनों दोनों में पाया जाता है। क्लियर है? और इसी की सहायता से ये क्या करता है? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करता है। तो ये हरित लवक के बारे में हुआ। अब समझते हैं अवर्णित लवक के बारे में। यह रंगहीन लवक होता है। यह पौधों को उन भागों में पाया जाता है जहां सूर्य का प्रकाश नहीं पहुंचता, जैसे जड़ हुई, भूमिगत तना हुआ, ये ल्यूकोप्लास्ट यानी कि अवर्णित तलक लवक में पाया जाता है। यह भोज्य पदार्थों का संग्रहण करने वाला लवक है। तीसरा आता है वर्णित लवक, जिसे हम क्रोमोप्लास्ट के नाम से जानते हैं। यह रंगीन लवक होता है। यह लवक रंग प्रदान करता है, जैसे पुष्प हुआ, बीज हुआ, तो ये इनमें पाया जाता है। और ये क्या है? क्रोमोप्लास्ट का आ, होता है, जो कि क्या करता है? रंग प्रदान करने का कार्य करता है। जैसे टमाटर को लाल रंग जो मिलता है वो लाइकोपिन के कारण मिलता है। गाजर को जो लाल रंग मिलता है वो कैरोटीन के कारण मिलता है, जबकि चुकंदर को जो रंग मिलता है लाल, वो किसके कारण मिलता है? विटामिन के कारण। टमाटर का लाल रंग लाइकोपिन, गाजर का लाल रंग कैरोटीन, जबकि चुकंदर का लाल रंग बीटानिन के कारण होता है। तो यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना रहती है। इसके बाद बात करते हैं, यह केवल जंतु कोशिकाओं में पाया जाता है, पादप कोशिकाओं में नहीं पाया जाता। क्या? सिलिया और फ्लैगेला। क्लियर है? इसके बाद बात करते हैं कोशिका की। कोशिका की बात करें तो जंतु कोशिका एक तरफ रखते हैं, पादप कोशिका एक तरफ रखते हैं। जंतु कोशिका की बात करें तो ये गोल आकार की होती है, इसमें सिली, सिलिया और फ्लैगेला पाया जाता है। जबकि पादप कोशिका कैसी होती है? चौकोर होती है। जंतु कोशिका इस तरीके से होती है, पादप कोशिका इस तरीके से होती है। कोशिका भित्ति लवक इसमें पाया जाता है।
ऐसी जो चीज़ें, दो चीज़ें जो जंतु कोशिका और पादप कोशिका दोनों में पाई जाती हैं, तो उनकी अगर हम बात करते हैं तो वो हैं आपका न्यूक्लियस। केंद्रक जंतु कोशिका, पादप कोशिका दोनों में पाया जाता है। कोशिका झिल्ली का पादप कोशिका और जंतु कोशिका दोनों में पाई जाती है, लेकिन Cell Wall जो होती है वो सिर्फ और सिर्फ किसमें पाई जाती है? जंतु कोशिका में ही पाई जाती है। माइटोकॉन्ड्रिया दोनों में पाई जाती है, राइबोसोम दोनों में पाई जाती है, गल्सी बॉडी दोनों में पाई जाती है, रसधानी दोनों में पाई जाती है और तारक काय दोनों में पाई जाती है। तो केंद्रक, कोशिका झिल्ली, माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, गल्सी बॉडी, रसधानी और तारक काय, ये जंतु कोशिका और पादप कोशिका दोनों में ही पाए जाते हैं। जंतु कोशिका गोलाकार होती है जबकि पादप कोशिका चौकोर होती है। थोड़ा सा डिस्कशन और कर लेते हैं इनके डिफरेंस के बारे में। कोशिकाएं दो प्रकार की होती हैं मुख्यतः, एक होती है प्रोकैरियोटिक कोशिका और दूसरी होती है यूकैरियोटिक कोशिका। प्रोकैरियोटिक कोशिका और यूकैरियोटिक कोशिकाओं में हम डिफरेंस के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, क्योंकि एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बनता ही बनता है। आपसे प्रश्न दे देगा और पूछेगा निम्न में से कौन सी विशेषता प्रोकैरियोटिक कोशिका की है या निम्न में से कौन सी विशेषता यूकैरियोटिक कोशिका की है। तो चलिए एक एक करके समझते हैं। प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं अर्ध विकसित होती हैं जबकि यूकैरियोटिक कोशिकाएं पूर्ण विकसित होती हैं। तो प्रश्न पूछेगा आपसे कौन सी कोशिकाएं पूर्ण विकसित होती हैं, तो आप सही जवाब देंगे यूकैरियोटिक कोशिकाएं। कौन सी कोशिकाएं अर्ध विकसित होती हैं, तो आपका सही जवाब होगा प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं। दूसरा प्रश्न है, हाँ पूछ सकता है, इसमें केंद्रक भी अविकसित होता है, यानी कि केंद्रक का डेवलपमेंट इसमें नहीं हो पाता, जबकि यूकैरियोटिक कोशिकाओं में केंद्रक पूर्ण विकसित होता है। प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं में राइबोसोम सत्तर एस यानी कि सेवेंटी एस प्रकार का होता है, जबकि यूकैरियोटिक कोशिकाओं में राइबोसोम एट्टी एस प्रकार का होता है। इसमें कोशिका विभाजन नहीं होता, जबकि इसमें कोशिका का विभाजन होता है। इसमें श्वसन तंत्र झिल्ली में होता है, श्वसन तंत्र माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। उदाहरण के लिए बात करें, बैक्टीरिया और माइक्रोप्लाज्मा ये प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं के उदाहरण हैं, जबकि पौधे और जीव यूकैरियोटिक कोशिकाओं के उदाहरण हैं। तो आज के सेशन में सेल के बारे में वो सब कुछ हमने पढ़ लिया जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए मोस्ट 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 इम्पोर्टेंट था। साथियों, अगर आप इसी तरीके से बायोलॉजी की क्लास लेते रहे तो उम्मीद है आपको बायोलॉजी में कभी दिक्कत तो आएगी ही नहीं, इसके साथ बायोलॉजी आपको याद भी हो जाएगी। आप नोटबुक में नोट्स बनाइए और क्लासेस को कम से कम दो से तीन बार देखिए, हंड्रेड परसेंट आपको सारी की सारी पॉइंट्स याद हो जाएंगे। उम्मीद है आपको आज का सेशन अच्छा लगा होगा। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नहीं तो वीडियो को तो शेयर करना ही है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video.